बैंडी डोट्स के एपसोड 7 में स्वागत आप सभी का जिसका नाम है दा ट्रीजर और इस एपसोड की कहानी स्टार्टिंग होती है जहां पर दिखाया जाता है सारे लोग जो है वो बंद चुके हैं एक कमरे में और उस कमरे में ऑक्सिजन अब खतम होती जा रही है और सारे लोग मरने की कगार पे आ गए है और जो विल्सन है वो मरने की कगार पे आ गया है क्योंकि उसके पेट में चाकू खोब दिया था उस विलन ने फिर दिखाया जाता है Octavio वो पुलिस वाली जो है कैमरे के सामने बैठी रहती है तब वो देख लेती हैं ये वीडियो तो एक लूप है हमें फसाया जा रहा है और जब वो अपना गेट खुलने के कोशिश करते है तो उनका गेट बाहर से लॉक होता है इदर Octavio गेट तोड़के भार आ जाता है और तब ही देखता है वहाँ पे कुछ गुंडे आ गए है वो उन्हें रोकने की कोशिश करता है लेकिन ये दोनों बहुत ज़्यादा शातिय रहते हैं और वो उन गुंडों को मार के फोर देते हैं इसके बाद सितलाली जो है उसके पेर की रसी जो है वो खोल लेती है और फिर वो गेट कोलने के कोशिश करती है लेकिन कोई भी रास्ता उन्हें नहीं दिखाई दे रहा होता है और सबकी सांसे जो हैं वो भर रही होते हैं कि उस कमरे से ऑक्सिजन दीरे-दीरे लुप्थ हो रही है और तब ही Octavio जो है उस रूम के पास आ जाता है इधर सितलाली जो है एक प्लेट लेके उस गेट को खोलने के कोशिश करती है और Octavio उस गेट को खोल देता है तब ही सारे लोग बहुत जादा खास रहोते हैं और फिर वो लोग उठते हैं इसके बाद Will को भी उठाते है Wilson जो है अभी मरा नहीं है वो अभी होश में था इसके बाद Miguel बोलता है कि चलो तुम्हें हॉस्पिटल लेके चलता हूँ फिर दिखाया जाता है Ariel को पहले खाजाने तक पहुचना पड़ेगा तब यह लोग सारे भूट में बैटके चले जाते हैं क्योंकि वो जो खाजाना है वो पानी के अंदर है इसके बाद वो लोग जा रहे होते हैं तब ही Wilson जो है अब मरने के कगार पे आ गया है वो सबसे बाते कर रहा होता है वो लिली को पास में बुलाता है और लिली को एक पासपोर्ट देता है क्योंकि लिली बोलती है कि कुछ लोग मेरे पीछे पड़े हुए थे इसलिए आप मेरे को एक पासपोर्ट दे दो वल्दी से खजाना लूट ले और फिर अमीर हो जा और फिर अपने बाप को अच्छी जगे पे रखना और उसका इलाज कराना इसके बाद Wilson जो है वो मर जाता है और Miguel बहुत ज़दा रोता है यहां सारे लोग बहुत ज़दा रो रहे होते हैं और इसके बाद वो लोग Wilson के लिए एक गाना भी गाते हैं और जो बॉड़ी होती है Wilson की वो उसी समंदर में फेक देते हैं और कहते हैं कि Wilson ये शाम तुम्हारे नाम इसके बाद होता ही है Miguel जो है अपना नक्षा देख रहा होता है और वो नक्षे को आसमान की तरफ उठाता है और देखता है कि सितारे जो हैं वो नक्षे से मैच कर रहा है हमार लुकस जो है वो एक ट्रैकर फिक्स करता है जब ख़जाना डूबा होगा उस समय सितारों की जो टाइमिंग थी वो कहाँ पे थी इसके बाद लिली बोलती है हमें कोई फरक ने पड़ता और फिर लुकस बोलता है देखो ये खजाना यहीं होगा और अक्ताविय बोलता है ये बिल्कुल गलत हो सकता है क्योंकि इतना बड़ा शिप इस पानी में और इस जगे पे कैसे होगा मेगैल बोलता है जिसने खजाना चुपाया था वो नहीं चाता था कि उसके खजाने की तलाशी हो इसलिए उसने ऐसा रास्ता चुना जो मुश्किल था और तब ही उसी मुश्किल रास्ते पर उसकी शिप डूब गई और उसका खजाना भी डूब गया सब सारे लोग खुश हो जाते हैं और वहाँ पे पुलिस वाली एक ट्रैकर देखती है, वो बोलती है कि पुलिस वाले हमारे पीछे हैं और मैं तुम्हें डराना तो नहीं चाहती हूं, लेकिन अक्तावियो बोलता है ये बहुत ज़्यादा दूर है हमारे से और हम ही पहले प अक्तावियो भी, तो सब कुछ साही चल रहा होता है और तब ही हो जाती है सुबह, ये लोग पहुँच जाते हैं उसी जगे पे फिर ये लोग सित्राली को कॉस्ट्यूम पहनाते हैं और बोलते हैं जलपरी जाके खजाना ढून के ला, और सित्राली अंदर जाती है और वो बहुत जादा चलाक होता है उसने मून स्टोन अपने पास रखाता और इसकी कहानी ये है कि जो वो राजा था जिसने खजाना चुपाया था उसने अपने सातियों से जूट गोला था और वो बैमान था इसलिए उसने एक ऐसी चाबी बनाए थी जिससे वो बिना अर्ट मून स्टोन के वो संदूग खोल पाए और वो था मून स्टोन और मून स्टोन जो था मिगल के पास और मिगल उस संदूग को खोल देता है और जैसे ही वो उस संदूग को खोलते हैं उसमें बहुत सारे हीरे जवारात और बहुत सारी अशर्फिया होती है साथ साथ वो तेन हट जाओ और सब पे गन तान देता है उसके गुंड़े भी आ जाते हैं तब ही ये लोग चौलाकी से सब गन निकाल देते हैं पुलिस वाली बोलती है गन नीचे करो और इदर लिली जाती है और उसकी तलवार निकाल के उसी को मार देती है और इसके बाद वहाँ पे एरियल आजाता है एरियल जो है उस सुपर विलन को दो-तीन गोलिया मारता है और मिगैल जो है विल्सन की टांग से उसको मार देता है इस वज़े से वो गुंडा वहाँ पे मर जाता है तब ही एरियल आता है और कहता है कि तुम लोग खजाने से हट जाओ ये मेरे म्यूजियम में जाएगा तब ही ओक्तावियो बोलता है कि क्यों ना तुझे मार के हम ये खजाना ले जाएं तेरे से पहले और इसके बाद एरियल कहता है कि देखो पुलिस यहाँ पे आती होगी इतनी तो पहुंच है मेरी लेकिन फिर एरियल बोलता है चलो कोई बात नी वो तेन दुआ मुझे दे दो ताकि मैकसिकन जो है वो मेरे म्यूजियम में आए और मेरे म्यूजियम का नाम हो जाए और ये खजाना जो है वो तुम रखलो मुझे नई चीए सोना होना और इसके बाद वो देखते हैं कि तेन दुआ है कहां तब ही दिखाया जाता है लिली जो है वो तेन दुआ लेके भाग रही होती है और मिगैल बोलता है कि लिली तुम ऐसा नहीं कर सकती तुमने मुझे फिर से धोका दिया लीली बोलती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं ये तेनद्वा ले जा रही हूँ और तब ही मेगैल पुलिस वाली की गन चीन लेता है और कहता है कि तुम अगर रुकी नहीं तो मैं तुम्हें गोली मार दूँगा लीली भी गन निकाल लेती है और कहती है कि तुम तो गोली मुझे चला नहीं सकते क्योंकि तुम मुझे प्यार करते हो लेकिन मैं जरूर चलाओंगे इसके बाद जो Wilson का हिस्सा है वो चला जाता है मिगेल के पास क्योंकि उसकी आखरी एक्षाती की मेरा जो हिस्सा है वो मिगेल ले ले और लेली का हिस्सा वो सब लोगों में बार देते हैं और फिर लिली को एक बंदा ढूडने आता है जो कि गुंडा रहता है और वो बोलता है कि ये बंदी कहा है लेकिन पुलिस स्टेशन से पता चलता है कि वो बंदी तो मर गई है और अब उसकी लास भी नहीं मिल रही है इन लोगों को फिर दिखाया जाता है अक्तावियो जो है वो उस पुलिस वाली का बच्चा लेके आता है और कहता है ये लो तुमारा बेटा इधर ये लोग खुश हो जाते हैं सितलाली और लुकस जो है एक अच्छी वेकेशन लाइफ जी रहे हैं और वो अलग है इसके बाद दिखाया जा जाते हैं इधर सारे जो हैं अपनी अच्छी अच्छी लाइफ जी रहे होते हैं तब ही एक कहानी में ट्विस्ट आता है दिखाया जाता है लिली को और लिली जो है उसने अपना नीम चेंज कर लिया है क्योंकि विल्सन ने उसके लिए एक नकली पासपुट बनाया था और लिली को मरना पॉजल जरूरी था तब ही तो दूसरी लिली पैदा होती और इधर मिलता है मिगैल लिली से और कहता है कि चलिए मैडम आपको लौग ड्राइफ पे लिए चलता हूँ ये लोग लोग डॉनाई पे जाते हैं और लिली कहती है कि एक बात बताऊँ अगर हमारे पैसे खतम हो गए ना तो तुम अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते लेकिन मेगल बोलता है तुमने टियर ओफ फायर के बारे में सुनना है एक ऐसा खाजाना जिसे किसी ने भी नही देखा है और लिली खुश हो जाती है कि तुम नहीं सुद्रोगे और यह सेवन्थ एपिसोड है बैंडी डोट्स का यह खतम हो जाता है यह फाइनल एपिसोड था तो आई होप आपको यह वैब सीरीज अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी होगी तो प्लीज मैरे चैन झात, bye-bye, see you!